कि अगर आप अपना पिक अप लोकेशन चेंज करना चाहते हैं फ्लिपकाट के ऊपर उसका क्या प्रोसेस होता है क्या टंसन कंडिशन रहता है यहां पर उसको हम जानेंगे इस वीडियो में तो वीडियो बहुत ही सौट होने वाला है एंड तक जरूर देखेगा सोटेट हमने औरडी बनाया है नीचे आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा तो फॉलो और आप हमारे ब्लॉग को भी फॉलो कर सकते हैं सेंपली कूगल पर जाके एकॉम स्प्रिंट डॉट कॉम सर्च करिए इस वेबसाइट को आप फॉलो कर सकते हैं डेली अपडेट के लिए फ्लिपकाद Amazon ओनलाइन से रिलेटेड डेली अपडेट के लिए इस ब्लॉग को आप फॉलो कर सकते हैं अब देखते हैं फ्लिपकाद पीकप एड़स को हम कैसे चैंज कर सकते हैं वताउप फॉर्द एडू लेट्स स्टाड़ अओग चैंज कर ने करroprietiri क्या होता है कैसे अब पिककाओ जी स्टेने सकते हैं कैसे आपको पता चलिए कि कौन से लोकेशन मेंकेश में का पिकाओं विल्ड लग से अपको दो चीज को दियान देना है दो टाइप कर रहे हैं कर रहे हैं और मॉस्ट बहुत सारे बिन कोट्स पे यह एबलॉबल रहता है तो सबसे पहले हमको यहां पर पता लगाना रहता है कि पहुंसे लोकेशन में अबलेवल है और नहीं है तो यह टिकट रोइस करके किया जाता है मैं आपको प्रॉसेस शो करूगा प्लाटफॉम्स जैसे की जियो मार्ट पे अगर आप अपना लोकेशन चेंज करना चाहते हैं तो वहां पे विदिन स्टेट भी अगर चेंज कर रहे हैं तब भी आपको वहां पे अपना अलग से जेस्टी आपको दिखाना पड़ेगा लेकिन फ्लिपकट के केस में यह चीज अपना पिकव एरेंज करना चाहते हैं तो इस केस में क्या होगा विदिन स्टेट में अगर आप विदिन स्टेट मूब करना है तो आप एजी लिग सकते हैं यहां पर आपको कोई डॉक्मेंटेशन एक्स्टा जुरूत नहीं पढ़ता है ठीक है मैं बताँगा कैसे आपको टिकट रेस करना है नेक्स हो सकता है आपको विदिन स्टेट मूब करना हो अगर विदिन स्टेट मूब करें विदिन स्टेट मूब करें आप चाहते हैं इंदोर में अपना वेराउस ओपन करने के लिए वहां से आप शेप्मेंट देना चाहते हैं तो इस केस में भी आपक पिकप location set कर सकते हैं तीसरा case हो जाता है कि आपको different state में आप अपना वेराउट open करना चाहते हैं. आप उपन चाहते हैं वहां से फिर पिकप करें तो जब state अगर चेंज हो जा हैं in that case भी आपको GST registration करवाना पड़ता है different state के लिए अगर आप बोपाल से बिलॉंग करते हैं और आप बैंगलूरू में flip card warehouse ले रहे हैं उसका facility लेना चाहते हैं तो आपको बैंगलूरू में अपना एक GST registration करना पड़ेगा अपना company के नाम में तब जाके फिर वहां से आप अपना shipment भीजवा सकते हैं ठीक है यह चीज़ का हमेशा ध्यान दीजिएगा चाहे वह Amazon FBO हो या फिर आप खुद का अपना warehouse करना चाहते हैं different state में तो वहां पर आपको GST registration अलग से लेना पड़ेगा GST registration के बारे मागर जाना चाहते हैं तो आप खुद से apply कर सकते हैं इसके पर complete एक वीडियो मैंने बदाया है आप लिंक दे दूंगा मैं नीचे description में आपको watch कर लिजेगा आप easily इसके लिए कुछ से apply कर सकते हैं GST के लिए अब हम देखेंगे किस तरीके से अपना पिन कोड को हम सेट कर सकते हैं कैसे request डाल सकते हैं वार हाउस पिन कोड या फिराउस एड्रस को चेंज करने के लिए तो इसके लिए आप अपना फ्लिपकर्ट के डाशबर पर चले जाए है यहां पर सर्च कोरी में आपको पिन कोड सर्च करना है पिन कोड सर्च करिए इसके पाद यहां पर एक option दिखेगा हाव डू आई चेंज अपडेट माइं पिक अड्रेस करके ठी आपके लाओ गया कि जो पुराना लोकेशन आपका वहां से कोई भी पेंडिंग और सापके नहीं होने चाहिए जितने भी और आये हैं वहां पर पहले आपको फुल्फिल करना पड़ेगा उस लोकेशन में जितने भी प्रड़क्स के आपने स्टॉक मेंटन किये हुए हैं उसको सब्सक्राइड आपको जिरो करना पड़ेगा बस यही दो चीज पर आपको ध्यान देने इसके बाद आप अपना एंडरेस को चैंज करने का रिक्वस्ट डालेंगे रिक्वस्ट करने के लिए सिंप्ली इस पेज के नीची चले जाएगा यहां पर आपको सिलेक करना कि जिस एडर्स पर आप लोकेट करना चाहते हैं वहां पर पॉसिबल है या नहीं तो आप यहां पर पिन कोट का लिस्ट दे दीजिएगा यहां पर लिख दीजिएगा डिस्क्रिप्शन में कि इन पिन कोट को हम कंसिडर कर रहे हैं एक अरेंज करने के लिए आप हमको यह अब रहुतर कोट कर दो हम यहां पर रिप्लाइब सब्सक्रिप्शन दीजिए अपर पिंकोर्स आप डाल सकते हैं हम को मैं उप्शन दे दीजिए जो जिस भी पिंकोट के ऊपर अबलेवल होगा लाशिएवमेंट श्माल शीपेंट वह आपको फिर यहां पे सब्सक्राइब करना चाहते हैं उसका पिन कोड यहां पर डाल दीजिए उसका कंप्लीट उसके बाद लैंड मार्क डिस्टिक स्टेट और जी स्टी नमबर यहां पर अप्लोड नहीं करना पड़ेगा क्योंकि आप विजन स्टेट यहां पर मुग कर रहे हैं तो इस तरीके से सिंप्ली आप अपना टिकट रेस कर देंगे टिकट रेस करने के कुछ एक दो दिन के अंदर ही आपको रिप्लाइ मिल जागा सभी पिन कोड्स के उपर पॉसबल है या नहीं है उसके बेसिस पे आप फिर डिस्टिन ले सकता है कि हमारा जो नया वाराउस होगा पेकप लोक कीप सेलिंग कीप स्मैलिंग डिट रहने के लिए आप नीचे जो टेलेग्राम का ग्रुप दिया गया है उसको जॉइन कर सकते हैं वहां पर हम सारा अप्डेट्स पोस्ट किया करेंगे आप जितने भी सेलर्स हैं आप सभी एक दूसरे का जहां पर हैल्प कर पाएं एक प्रेस्ट बेल इक नेवर मिस अपडेट